एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे एरिक होता है और वो पावर्स को रिलीज़ करते हुए कुछ करने की ट्राई कर रहा होता है। और अचानक से वहाँ पे बड़ा सा धमाका होता है, उसके बाद दिखाते हैं कि यहाँ पे जो वो होता है लियोनार्ड आता है, कहता है, एरिक बस बहुत हुआ, तुम्हें ये सब रोक देना चाहिए क्योंकि तुम ये बहुत देर से कर रहे हो। एरिक कहता है, नहीं, जब तक मैं इसको पूरा नहीं कर लेता तब तक मैं रुकूँगा नहीं। और फिर लियोनार्ड कहता है कि तुम बस अपनी बॉडी को ज़ख्मी कर रहे हो और कुछ नहीं। एरिक बोलता है, बट ये स्किल बहुत ज़्यादा अच्छी है और मुझे इसे किसी को सीखना होगा, जब तक मैं इसको सीख नहीं लेता मैं बार बार ट्राई करूँगा। लियोनार्ड कहता है, बट इसको सीखना बहुत ज़्यादा इम्पॉसिबल है और तुम्हारे लिए तो नहीं, जो कि एक नॉर्मल ह्यूमन है वो इसको कभी नहीं सीख पाएगा। एरिक कहता है, नहीं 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 मेरे प्यारे मित्र, मैं इसको ज़रूर करूँगा। तो जब लियोनार्ड होता है कहता है, बट कैसे? तो यहाँ पे जो होता है एरिक वो बोलता है उससे कि मेरी बात ध्यान सुनो, बैरोल्ट है वो एक इंसान है, क्यों है ना? वो कहता है हाँ। और फिर एरिक दोबारा कहता है कि मैं भी एक इंसान ही हूँ इस तरीके से। तो फिर वो कहता है हाँ तुम भी एक इंसान ही हो। तो यहाँ पे फिर एरिक कहता है तो लॉजिकली देखा जाए तो बैरोल्ट और मैं इंसान है, तो इसका मतलब है कि हम दोनों ही उसको परफॉर्म कर सकते हैं जो चीज़ बैरोल्ट करता है। तो जो बैरोल्ट कर सकता है वो मैं भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जो लियोनार्ड होता है वो अजीब सा रिएक्शन देते हुए कहता है क्या वाकई में? फिर मन में कहता है कि मुझे नहीं लगता है कि ये बंदा कभी बैरोल्ट की तरह पावर्स को रिलीज़ कर पाएगा ना बैरोल्ट के लेवल के बराबर आ पाएगा। तो यहाँ पे फिर वो कहता है लियोनार्ड कि वैसे तो मुझे नहीं पता कि तुम्हारी ये पावर्स तुम सीख पाओगे कि नहीं, कि ये बैरोल्ट की पावर तुम सीखने की ट्राई कर रहे हो, बट मैं तुम्हें गुड लक बोलूँगा। एक बोलता है तुम भला ऐसे मेरे को क्यों देख रहे हो, तुम्हें लगता है कि मैं नहीं कर पाऊँगा, मैं बैरोल्ट के बराबर नहीं आ पाऊँगा, तो तुम रुको ज़रा। प्रेजेंट कैसे दिखाया जाता है जहाँ पे लियोनार्ड होता है, कहता है एरिक को देख रहा होता है और कहता है मुझे लगा था कि उस टाइम पे जस्ट मैंने मजाक किया, उस टाइम पे मुझे लगा था कि ये सिर्फ फनी है और जो एरिक है वो कभी भी इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं बन पाएगा, ना वो बैरोल्ट की पावर्स को यूज़ कर पाएगा। वहीं प्रेजेंट में जो एरिक होता है मॉन्स्टर से लड़ रहा होता है और काटने का सीन होता है जहाँ पे जो लियोनार्ड होता है कहता है बट मैंने उसको मजाक समझा था, बट आज देख रहा हूँ तो जो यहाँ पे पता चल रहा है कि जो एरिक है वो मजाक नहीं कर रहा था, वो वाकई में बैरोल्ट के बराबर आ चुका है और दोनों इक्वल जैसी पावर रखते हैं। जो एरिक होता है देखने में उसके जो बाल होते हैं वो लाल रंग के हो गए होते हैं क्योंकि वो अपने ऑरा को रिलीज़ कर रहा होता है। एरिक बड़े से मॉन्स्टर का सिर काटने के बाद नीचे की तरफ बैठ जाता है और कहता है आखिरकार ये सब खत्म हुआ, अब और ज़्यादा फाइट नहीं। एरिक कहता है मुझे तो अपनी आंखों पे यकीन नहीं हो रहा कि मैंने इतने बड़े मॉन्स्टर को सिर्फ एक ही झटके में मार दिया, बस सिर्फ अपनी तलवार को घुमा के। और यहाँ पे ये समझ नहीं आ रहा कि अगर बैरोल्ट मुझे यहाँ पे ऐसे इस हालत में देखेगा कि मैंने एक बड़े से मॉन्स्टर को कुछ ही टाइम में हरा दिया है तो पता नहीं उसका रिएक्शन क्या होगा। मैं तो काफ़ी ज़्यादा उत्सुक हूँ ये देखने के लिए कि उसका रिएक्शन क्या होगा, बट अब वो देख ही नहीं सकता। वहीं पास में बैरोल्ट की आवाज़ आती है जो एरिक से कह रहा है कि एरिक तुम बहुत ज़्यादा केयरलेस हो रहे हो, अपने आप को संभालो। एरिक कहता है हाँ बैरोल्ट ने सही कहा, मैं काफ़ी ज़्यादा केयरलेस हो रहा था, अब मैं समझा। तो मुझे ये लगता है कि ये सब इतनी जल्दी ख़त्म होने वाला है। पीछे उसके वो मॉन्स्टर खड़ा हो जाता है और फिर से उसके ऊपर हमला करता है। एरिक उस हमले को डॉज करने के बाद वहाँ से पीछे हटता है, अपनी तलवार को गिराते हुए अपने आप को बैलेंस करता है, कहता है कि मेरे को बड़ी मुश्किल हो रही है इसके अटैक को संभालने में, लगता है इसने भी कुछ पावर्स को रिगेन कर लिया है। मॉन्स्टर उठता है, उसकी गर्दन कटी हुई है तो वो अपने एक दूसरे हाथ से अपने पेट के अंदर ऐसे अपने हाथ को डालता है और कुछ बाहर निकाल रहा होता है। एरिक कहता है क्या ये अपने हाथ को ऐसे पेट के अंदर क्यों डाल रहा है, क्या ये कुछ करने वाला है? अचानक से वो मॉन्स्टर अपने शरीर के अंदर से एक ट्रम्पेट को बाहर निकालता है जो कि गोल्डन रंग का होता है और उसके बारे में बताया जाता है कि ये एक आर्टिफैक्ट है जो कि एक ट्रा-।
उटू ट्राल्सल आर्टिफैक्ट नाम होता है उसका। और फिर हमें हमें होलियान और कीवियर का सीन दिखाया जाता है, जो कीवियर होती है, पूछती है कि होलियन यानी जो होलियन होती है, पूछती है कीवियर क्या तुम सो चुकी हो? कीवियर बोलती है, नहीं तो होलियन उससे बोलती है। कीवियर पूछती है, यानी होलियन पूछती है कीवियर से कि कीवियर ज़रा बताओगी कि जो बैरोल का फाइनल मोमेंट था वो कैसा था? कीवियर होलियान से कहती है कि हाँ वो सीन वाकई में बहुत ज़्यादा बढ़िया था और बात करें ऐसे इंसान के बारे में जो कि पूरी दुनिया का स्ट्रॉन्गेस्ट आदमी है, वो भी बिना किसी पछतावे के। होलियान रोने लगती है और कीवियर से कहती है कि काश मुझे पता ही नहीं होता कि जो बैरोल्ट है वो मर चुका है और वो अभी भी इस दुनिया में ज़िंदा है और पूरी तरह से ज़िंदा है, बस वो कहीं पे चला गया है। अगर मुझे इतना ही पता होता तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता और मैं काफ़ी ज़्यादा इतना उदास नहीं होती जितना अभी हूँ। काश मुझे पता ही नहीं होता कि बैरोल्ट मर चुका है। होलियन बोलती है, मुझे पता नहीं चलता कि बैरोल्ट मर चुका है तो बढ़िया होता। मतलब उसको पता नहीं चलता कि बैरोल्ट मर चुका है तो वो इससे ज़्यादा बुरा नहीं लगता, उसे लगता है कि बैरोल्ट कहीं चला गया। यहाँ पे उसको ये भी पता चल चुका है कि बैरोल्ट मारा किसके द्वारा गया है तो वो असल में उसके जो बेस्ट फ्रेंड है उन्हीं ने बैरोल्ट को मारा है। ये जान के तो उसको और भी ज़्यादा दुख हुआ, ये नहीं पता चलता तो भी बहुत ज़्यादा बढ़िया रहता। उसे इतना बुरा नहीं लगता जितना आज लग रहा है कि उसके दोस्त नहीं, उसके एक सच्चे दोस्त को मार दिया। अरे अच्छा ही रहता कि उसको पता ही ना चलता और अभी तक वो ऐसी जीती जैसे उसको लगी कि बैरोल्ट अभी तक कहीं है, किसी जगह पे, किसी दूर जगह पे जहाँ पे वो उसे नहीं मिल सकती। मैं अभी भी इस सच को नहीं मानती कि बैरोल्ट मर चुका है, मुझे यह नहीं जानना था। क्यों, मुझे ये क्यों पता चला? टीवीआर उसके ऊपर आ जाती है और कहती है कि तुम वाकई में सीरियस हो। बैरोल्ट ने सेक्रीफाइस दिया है जिससे पूरी दुनिया की जान बच सके और उन दोनों का खुलासा हो सके। फिर कहती है होलियान, फिर होलियान कहती है मैं तो बस, और फिर इसके बाद हमें वही दूसरी जगह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे एरिक गेरोल्ड लड़ रहा होता है उस मॉन्स्टर से, और वो मॉन्स्टर जो होता है वो तम के साथ अपने जो भौंकू या ट्रम्पेट जो भी उसको काफ़ी ज़ोर से बजाता है, जिसकी वजह से जो आवाज़ होती है वो कीवियर और होलियान तक भी पहुँच जाती है। कीवियर कहती है ये आवाज़ तो फिर हमें एरिक का सीन दिखाया जाता है। और जैसे वो मॉन्स्टर जो होता है अपने ट्रम्पेट को बजाती है उसका इस्तेमाल करता है तो एक विंडो ओपन होती है जिसमें ओपन होता है कि मतलब ये जो आर्टिफैक्ट है उसको मॉन्स्टर द्वारा बजा दिया गया है और वो एक्टिवेट हो चुका है। एरिक कहता है नहीं, और वो ट्रम्पेट को बजाता है तो उसका जो कान होता है एरिक का वो अपने कानों पे हाथ रख लेता है, जिसकी वजह से उसके कानों से खून निकल जाए क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रही होती है। वो जितनी ज़ोर से बजाते जा रहा होता है तो एरिक के पास विंडोज़ ओपन हो रही होती है कि तुम्हारी पावर्स घटती जा रही है, रिड्यूस हो रही है और तुम्हारी पावर कम होती जा रही है जब तक वो ट्रम्पेट को बजा रहे हैं। वहीं हमें होलियान को दिखाया जाता है जो कहती है कि मुझे इतना अजीब क्यों लग रहा है, ऐसा लग रहा है कुछ बुरा होने वाला है। हम देखते हैं वो बाहर देखते हैं जहाँ पे पावर्स होती है काफ़ी ज़्यादा रिलीज हो रही होती है और वो कहते हैं आखिर ये क्या है। फिर जो कीवियर होती है होलियान को लेकर भागने लगती है बाहर की तरफ। कीवियर कहती है उसको कुछ समझ नहीं आ रही होती है, वो भाग रही होती है तो वो कहती है जो कीवियर होती है होलियान को लेकर भागने लगती है। जो कीवी कीवियर होती है होलियान से कहती है कि होलियान बस भागो। होलियान कहती है बट आखिर यहाँ पे चल क्या रहा है, इतनी ज़्यादा पावर कहाँ से रिलीज हो रही है। कीवियर होलियान से कहती है बैरोल्ट जा चुका है बट ये जो और है ये जो वेल है वो एक स्वॉर्ड किंग की है। लियान हैरान होती है और उसके बाद ये दोनों दरवाज़ा खोल के बाद जान लगते हैं कि तभी सामने देखते हैं। पर कीवियर जो होती है दरवाज़ा खोलने के बाद हैरान होती है क्योंकि वो अपने कमरे में दोबारा ही पहुँच गए होते हैं और कीवियर कहती है ऐसे कैसे हो सकता है, हम अपने कमरे में से तो बाहर निकले ही थे बट दोबारा से अपने कमरे में कैसे घुस गए? तभी वहाँ पर एक वही लड़की पेयर होती है क्योंकि इनविजिबल हो सकती है और वो अपनी पावर्स का यूज़ करते हुए उन्हें लीजन में डाल रही होती है और उन्हें बाहर नहीं जाने दे रही होती है और कहती है तुम यहाँ से कहाँ जा रहे हो, तो मैं तुम्हें नहीं जाने दूँगे, तुम उनके फाइट में इंटरफेयर नहीं कर सकते तो यहीं रहो और सब कुछ देखो। और वो उसको कहती है कि तुम्हें यहीं रुकना होगा। electreon जो होता है वो लियोनार्ड के साथ में वहीं पे फाइट करने वाला होता है और तैयार होता है लियोनार्ड को बताने के लिए। लियोनार्ड कहता है electreon क्या मैंने तुम्हें जगा दिया, क्या तुम सो रहे थे तो मुझे माफ़ कर देना इतने ज़्यादा शोर शराबे के लिए, बट यहाँ पे ये सारी चीज़ों को जाने दो, तुम्हें इग्नोर करना होगा, ये सारी चीज़ें हम कंट्रोल कर रहे हैं। electreon कहता है देखो तुम्हें यहाँ पे सब कुछ ख़त्म करना होगा, सब जो है बैठ के बात कर सकते हैं। electreon अपना एक कदम आगे बढ़ाता है तो अतीत से जो होता है यानी लियोनार्ड होता है उसको पूरी तरह से एक बक्से में बंद कर देता है और जो electreon कहता है कि मैंने तुम्हें इस जगह के बारे में बता के गलती कर दी, वरना तुम यहाँ पे आती नहीं अगर मैं तुम्हें इस जगह के बारे में नहीं बताता तो। electreon कहता है तुम्हारा दोस्त मुसीबत में और तुम यहाँ पे ऐसे मुझे रोकने की कोशिश कर रहे हो, ये बहुत बुरा है। तो यहाँ पे लियोनार्ड कहता है देखो मैं जो भी कर रहा हूँ बिल्कुल सही कर रहा हूँ क्योंकि उसी ने मुझसे कहा कि मैं किसी को इंटरफेयर ना कर देता हूँ। लियोनार्ड कहता है कि ये दिखने में ऐसा लग सकता है कि ये एक इम्पॉसिबल फाइट है, बट उसी ने मुझसे कहा है कि वो ये फाइट करना चाहता है और वो इस बात के लिए सीरियस है, तो उसके दोस्त होने के नाते हैं वो जो भी बात कहेगा मुझे उसको पूरा करना पड़ेगा क्योंकि वो मेरा दोस्त है और उसने जो कहा है मैं वही पूरा करता हूँ। electreon कहता है मैंने सोचा था कि तुम समझदार हो पर तुम भी उसकी तरह पूरी तरह से गधे हो। और ये दोनों फाइट करने के लिए रेडी होते हैं। नेक्स्ट एपिसोड में इनके आगे की फाइट को देखेंगे, तो अभी के लिए अपने एपिसोड को ये खत्म करते हैं। तो मैं बोलूँगा आपसे अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तो के लिए सारा गुड बाय।